जो काम तस्पन दुख नहीं कर सकती न, भूठलता पर पिपर सकता है जिसे मिस तो बिलकुल मत करना, तो चलिए अभी इंट्रो में जाता वक्त जाया है, ना करते हुए फटाफट से, शुरू करते हैं और ड्रक्स कहीं कारण उसकी पूरी लाइब की वाट लगी हुए, पर कहरे में ट्विष्ट तो उस वक्त आता है जब उसे एक न्यू ड्रक्स के बारे में पता चलता है और उसके बाद वो डिसाइड करता है कि वो उसे आगरी बेचेगा तो अकिर इसके बाद स्रीज में आखिर जो कुछ भी होता है यह तो आप यह स्रीज देखकर ही जान पाओगे जिसे आप ट्रेक्ट लिए 9 एपिसोड के साथ बिलकुल फ्री में MX प्लेट से ही देख सकते हो नेक्स टमबर 9 के प्लेज पे है 2019 में आई थिंकिस्तान जिसे MDV पे 8.1 की रेटिंग मिली भी है जिसके स्टूरी मेंली फोकस करती है अमिता और हीमा नाम के दो ऐसे करेक्टर के उपर जो की एक न्यूज और एट्परटाइजिंग एजेंसी में काम करते हैं जहाँ पर हीमा की इंग्लीज काफी अच्छी होने के कारण उसका तो सब कुछ सही चल रहा होता है पर अमित की इंग्लीज पर डामार डोल होने के कारण उसको काफी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है तो आकिरिस के बाद हो आगे क्या कुछ करता है तो आपकी स्रीच तेक कर रिजान पाऊगे जिसे आप टोटल दो सीजन के साथ MX Play पे बिल्कुल फ्री में देख सकते हो अगरी नमबर 8 की प्लेस पे हैं 2020 में MX Play पे बिहद ही कमाल की स्रीच समानदर जिसे MDV पे 8.3 की रेटिंग मिली वी है जिसके स्टोरी मेंली फोकस करती है कुमार महाजान नाम के एक ऐसे करेक्टर के उपर जिसकी पूरी लाइब की वाट लगी हुई है इसलिए उसका एक फ्रेंड उसने एक बाबा के बास भेजता है और यह सब कुछ जानने के बद क्या वो अपने लाइब को चेंज कर पाता है याने यह सब कुछ जानने के लिए तो आपको यह स्रीच देखनी होगी जो कि वागई बेहद ही जाद अब तगडी लेबल की है जिसे अब ट्रैटली दो सीजन के साथ है पॉस एमेस प्लेट से हैं बिल्कुल फ्री में देख सकते हूँ नेक्स्ट नमबर सेबन के प्लेश पे एक छोड़ी से बड़ स्वीट सी स्रीच चीसकेक जिसे एंड यूपे 8.3 की रेटिंग मिली वी है तो अगर बात करें स्टोरी लैन के तो स्टोरी फॉलो करती है समीर और निल नाम के एक ऐसे कपल की जिनके साथी हुए अब तीन साल हो चुके हैं पर ये अब अक्सर केवल एक दूसरे से लड़ते ही रहते हैं और एक दूसरे का सथ अप टाइम पेंट पहले जासे नहीं कर पाते हैं हाँ पर इनके लाइफ में ट्विस्ट उस वक्त आता है जब चीज के एक नाम से एक भटका हुए डाओगी इनके लाइफ में आता है पर इसके बाद उसे जॉब में उसे क्या कुछ पर ओल फेस करने को मिलते हैं और उसका आकिर बहुत से आकिर कैसे डील करता है ये सब कुछ दाने कर तो आपको ये स्रीज देखनी होगी जो कि वाकई बहुत ही जादा गारी गलोज के साथ बोल अटल्ट सीन से भी भरी पड पर इसके बाद करते हैं और उसके मर्डर के पीछे सवीर का हथ जाता है तो क्या आपको ये पसंदा जाए नेक्स नमबर पूर 8.6 आमड़ी रेटिंग के साथ एक और से जोहरी जिसके स्टोरी मेल नीरा मोधी के लाइब के उपर फोकस करती है क्या कि कैसे एक चोड़ी इस इस स्टोरी में उसके है स्टोरी को फॉलो आप की गई है पर कहीं न कहीं ये स्रीज के आमड़ी रेटिंग इतनी ज्यादा होने कि बावजुद भी ये स्रीज आपको बकवासी लगने वाली है क्योंकि आप किसी भी करेक्टर से रेलेट तो बिलकुल भी नहीं कर पाओगे जिसा आप अगर चाहो तो आमेक्स प्लेट से ही देख सकते हो और इसी का साथ नंबर 3 के प्लेट की वान अप देश्ट तगडी स्रीज एक थी बेगम और इस स्रीज को भी आमड़ी पे 8.6 के काफी अच्छी रेटिंग मिली है जिसकी स्टूरी मेली फोकस करती है जहिर ना अगले तो आपको यह स्रीज देखनी होगी जो कि वाकाई बहुत ही चाहता तगडी लेवल की है साथे साथ स्रीज में गालियों के साथ अडल सीन्स भी भरे पड़े तो अपने फैमली बारों को साथ देखने के कलती है तो बिल्कुल उमत करना और इसी के साथ अगले नंब आप सभी को हर्स बेनिवाल के लिए इस स्रीज को तेव एक पर जरूर देखने ही चाहिए तो चलिए फाइलली बढ़ते हैं आज किस लिस्ट में नंबर वन पे और नंबर वन की प्लेस पे हैं मत्या कांड और इस स्रीज को भी IMDV पे 8.8 की रेटिंग मिली वी है जैसके स् माल की है और स्रीज के बीच-बीच में डाले गए महाभारत वाले रिफ्रेंस भी आपको काफी पसंद आने वाली है जिसे मैं आपको highly recommend करूगा कि इस स्रीज को आप एक बार जरूर देखे अगर आपने अब तक नहीं देख रखाये तो क्योंकि यह स्रीज बिल्कुल फ्र